जय हिंद। क्लास ट्वेल्व मैथ्स में अभी हम लोग लीनियर प्रोग्रामिंग को पढ़ रहे हैं और यह लीनियर प्रोग्रामिंग का दूसरा लेक्चर है। पिछले लेक्चर के माध्यम से हम लोग लीनियर प्रोग्रामिंग के बारे में जाने थे कुछ। अगर आप लोग उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो निश्चित रूप से देख लीजिएगा। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में बताया था कि लीनियर प्रोग्रामिंग को पढ़ने से पहले आप लोग का जो क्लास 11 में लीनियर इन इक्वेशंस है उसकी जानकारी आप लोगों को बेहतर तरीके से होनी चाहिए और उससे रिलेटेड जानकारी हमने पिछले वीडियो में दिया है आप लोगों को। इन इक्वेशंस क्या होते हैं और इन इक्वेशंस का ग्राफ जब हम लोग ड्रॉ करते हैं तो वह ग्राफ पेपर पे क्या रिप्रेजेंट करता है। जैसा कि हमने बताया कि वह हाफ प्लेन को रिप्रेजेंट करता है, उसमें हमने डिस्कस किया कि ओपन हाफ प्लेन कैसे बनता है, क्लोज्ड हाफ प्लेन कैसे बनता है। तो इन सभी बातों की जानकारी हमने उसमें दी है पहले लेक्चर के माध्यम से। आज दूसरे लेक्चर में हम लोग सिर्फ इन इक्वेशंस के ग्राफ को हम लोग ड्रॉ करेंगे और इसके बाद का जो लेक्चर होगा वो मेन आपका लीनियर प्रोग्रामिंग का लेक्चर होगा। क्योंकि लीनियर प्रोग्रामिंग को पढ़ने से पहले हम लोगों को लीनियर इनइक्वेशन की जानकारी होनी ज़रूरी हो जाती है। तो जैसा कि हमने पिछले वीडियो में आप लोगों को जानकारी दे दी है लीनियर इनइक्वेशंस के बारे में, और आप आर Rsaggarwal बुक को निकालिए। आर Rsaggarwal बुक में लीनियर प्रोग्रामिंग में जो पहला एक्सरसाइज है उस एक्सरसाइज के प्रॉब्लम को हम लोग सॉल्व करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये आपका बुक आर Rsaggarwal और बुक आर Rsaggarwal में जो पहला एक्सरसाइज है, मैं कोशिश करता हूँ कि इसका फोटोग्राफ आपको बोर्ड पर दिखा दूँ ताकि यही सब प्रॉब्लम हम लोगों को सॉल्व करना है इस वीडियो में। तो सबसे पहला नंबर एक्सरसाइज वन ए में देखिए कहता है कि graph the solution set of the following inequations. इसमें आपका छः इनइक्वेशंस दिए गए हैं और संभवतः आप लोग इसे बनाए हुए भी हैं। फिर भी रिवीजन के लिए मैं इसमें से दो प्रॉब्लम आप लोगों को बताऊंगा, एक प्रॉब्लम नंबर थ्री और एक problem number six. Problem number three और प्रॉब्लम नंबर सिक्स। तो थ्री में जैसा देख सकते हैं x plus two y greater than one, x plus two y greater than one लिखा गया है और x y minus two y minus two और लेस देन और इक्वल टू थ्री एक्स दिया गया है। तो इस इन इक्वेशंस को हम लोग किस तरह से सॉल्व करते हैं, आइए इसके बारे में हम लोग समझ लेते हैं। हालांकि सबसे पहले मैं बता दूं कि यह जो है हाफ प्लेन को रिप्रेजेंट करता है और इसमें सिर्फ ग्रेटर देन और सिर्फ लेस देन अगर सिंबल हमको दिखे तो वह आपका ओपन हाफ प्लेन को रिप्रेजेंट करता है। उसमें जब हम ग्राफ का लाइन ड्रॉ करते हैं तो डॉटेड लाइन को यूज करते हैं। उसके बाद लेस देन और इक्वल टू रहे या ग्रेटर देन और इक्वल टू रहे, यह क्लोज्ड हाफ प्लेन को रिप्रेजेंट करता है। और इसमें जब हम लाइन इस इक्वेशन का लाइन ड्रॉ करते हैं तो स्मूथ लाइन ड्रॉ करते हैं, इसमें डॉटेड लाइन को नहीं लेते हैं।
तो इसमें आप थ्री नंबर में इस तरह से आप लिखेंगे कंसीडर द इक्वेशन. एक इक्वेशन हमने कंसीडर किया इसी को देखकर क्या कि x plus two y equal to one. अब देखा जाए इसके लिए हम एक टेबल बना लेते हैं, x का वैल्यू और y का वैल्यू। x का वैल्यू हम अपने मन से रखते हैं, जैसे मान लीजिए जीरो रख दिए तो जीरो रखने से y का वैल्यू जो है हाफ आता है। अगर हम यहाँ पर रख दें थ्री रख दें, x का वैल्यू हम थ्री रख देते हैं या माइनस थ्री रख दिए, x का वैल्यू माइनस थ्री रख देते हैं तो minus three plus two y equal to one, तो two y equal to one plus three और वाई इक्वल टू देखिए four by two equal to आपका टू निकल जाता है। इसके बाद हम कुछ इस तरह का भी वैल्यू ले सकते हैं, आगे बढ़ के भी, जैसे माइनस फाइव हम लोग ले लिए तो माइनस फाइव लेने से क्या होता है कि यह आपका वैल्यू थ्री मिल जाता है। तो इस तरह से दो तीन वैल्यू आप निश्चित रूप से इसका ले लें। और एक वैल्यू मैं बता दूं कि यहाँ पर x का वैल्यू जीरो रख के हाफ आया, अगर y का वैल्यू अगर जीरो रखते हैं हम लोग, y का वैल्यू जीरो रखते हैं तो x का वैल्यू जो है हमको मिल जाता है वन मिल जाता है, x का वैल्यू हमको वन मिल जाता है। अब इसमें ग्राफ पेपर पे हम लोग चलेंगे। ग्राफ पेपर को लेकर इसमें हम लोग, ये तो आप जान रहे हैं कि ओरिजिन होता है और निश्चित दूरी पर वन टू थ्री फोर इस तरह से पॉइंट्स हम लोग लेते हैं। Minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, ये एक्स एक्सिस का negative direction, one two three और यह फोर और यह five positive direction Y axis का, minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, इस तरह से हम लोग ले लिए। और इसके बाद पहला पॉइंट से अगर नहीं समझ में आ रहा है तो जीरो और हाफ का रहा है, तो जीरो और हाफ, जीरो और हाफ जो है ये आपका लोकेट कर ही सकते हैं आप लोग। पॉइंट माइनस थ्री और टू है, माइनस थ्री और टू ये पॉइंट तो आप लोकेट कर ही सकते हैं। इसके बाद माइनस फाइव और थ्री है तो माइनस फाइव और थ्री हम ले लेते हैं, तो ये थ्री के लेवल में और यह माइनस फाइव के लेवल में। तो इस तरह से तीन पॉइंट मिल जाते हैं आपको। तो तीन पॉइंट से एक स्ट्रेट लाइन हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं। लेकिन स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करने वक्त एक बात हमेशा ध्यान में रखना है कि इसमें इन इक्वेशन में स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करने से पहले एक बार सोच लीजिए, एक बार थोड़ा सा रुक जाइए, हड़बड़ा के मत कीजिए। इसमें क्या करना है आपको देखना है कि यह सिर्फ ग्रेटर देन और इक्वल टू अगर है तो आपको डॉटेड लाइन का यूज करना है। तो यहीं पर बच्चा बहुत जगह गड़बड़ा जाता है कि यहाँ पे आपको कैसा लाइन ड्रॉ करना है भैया, डॉटेड लाइन ड्रॉ करना है, डॉटेड लाइन ड्रॉ करना है। क्लियर है? ये डॉटेड लाइन हम लोग ड्रॉ कर दिए। अब हम लोग क्या करते हैं कि We take, हम कोई पॉइंट लेते हैं, प्रायः हम लोग ओरिजिन ही लेते हैं, we take zero zero और सच that, और इस प्रकार है कि यह जो आपका कंट्रेंस है या इन इक्वेशंस हैं, यहाँ x का वैल्यू जीरो रख दीजिए और y का भी वैल्यू जीरो रख दीजिए ग्रेटर देन वन। देखते हैं इसको सेटिस्फाई करता है कि ना, जीरो ग्रेटर देन वन। तो अब बताइए क्या जीरो वन से बड़ा है? नहीं है बड़ा, छोटा है वन से। तो ये जो है सेटिस्फाई नहीं किया, यानी कि यह ट्रू नहीं है, ये क्या है, फॉल्स है आपका, यानी कि not satisfied, not satisfied. अगर यह not satisfied में हो या फॉल्स आ जाए तो ऐसे रिलेशन, ऐसे कंडीशन में क्या होता है कि the line या आ, लिखेंगे, हाँ, the line does not, does not contain, contain origin, origin को जो है कंटेन नहीं करता है। यह जो लाइन है आपका ओरिजिन को कंटेन नहीं करने का मतलब क्या हो गया कि ओरिजिन से हटके जो भी प्लेन बच जाता है उस प्लेन को ये रिप्रेजेंट करता है। यानी कि यह जो है आपका इधर वाला जो प्लेन है, इधर वाला जो प्लेन है आपका, इस लाइन के ऊपर वाला प्लेन, इस प्लेन को रिप्रेजेंट करता है, इस प्लेन को रिप्रेजेंट करता है। जहां तक प्लेन है आपका इस ग्राफ के हिसाब से वहां तक शेडेड एरिया है। अब पूरे बोर्ड को तो हम शेड, शेडेड करेंगे नहीं। अगर इस लाइन को ऐसे ऐसे करके बढ़ा दिया जाए, इस लाइन को ऐसे ऐसे करके बढ़ा दिया जाए, तो इस लाइन के ऊपर जितना है सारा एरिया आपका शेडेड हो गया और इसके नीचे जो है आपका एरिया शेडेड नहीं हुआ, और यही आपका इन इक्वेशंस का ग्राफ हो गया। इस इन इक्वेशंस का ग्राफ आपका यही हो गया। यही चीज़ आपको हमेशा ध्यान में रखना है कि इस तरह से हम लोग करते हैं। और यहाँ पर जैसा कि कहा the line does not contain origin, देखिए यह जो लाइन है या, या ऐसे लिख सकते हैं the shaded portion, the shaded portion, shaded portion या region does not contain the origin. ये जो शेडेड पोर्शन आप देख रहे हैं यह ओरिजिन को कंटेन नहीं कर रहा है, ओरिजिन के अपोजिट साइड में है, है ना, ओरिजिन को कंटेन नहीं कर रहा है। अब यदि इसमें भी आपको थोड़ा मोड़ा अगर कंफ्यूजन रह गया होगा तो आपका सारा कंफ्यूजन जो है इस प्रॉब्लम से दूर हो जाने वाला है। ये हमारा y minus two less than y minus two, और ये थ्री को इधर ले आते हैं तो minus three x less than और इक्वल टू टू हो गया। यह y minus three x less than, माफ करेंगे, लेस देन और इक्वल टू, यहाँ तो जीरो हो जाएगा। ये आपका टू जब राइट साइड में जाएगा तो ये टू हो जाएगा। अब यदि हम इसको माइनस से मल्टीप्लाई कर दें, है ना, ये हम क्या कर दिए, माइनस से मल्टीप्लाई कर दिए, तो ये ग्रेटर देन और इक्वल टू हो जाएगा। ये आप इन इक्वेशंस क्लास इलेवन में पढ़े हैं इसको सॉल्व करने के तरीके में। तो इस तरह से माइनस थ्री इंटू एक्स, तो three x minus y greater than और इक्वल टू क्या हो गया आपका, माइनस टू हो गया। अब इसको जो है आपको कंसीडर कर लेना है एक इक्वेशन के तरह। क्या करना है, consider, consider a linear equation, linear equation, और ये जो इक्वेशन है आपका यहाँ से three x minus y greater than और इक्वल टू माइनस टू, और इसमें जो है x का वैल्यू आप y का वैल्यू, x का वैल्यू अपने मन से सोचिए। अगर हम x का वैल्यू जीरो रख दें, जीरो रख देते हैं तो y का वैल्यू टू मिलता है। सॉल्व करके देख सकते हैं आप। यहाँ पर देख लीजिए, जीरो हम रखें तो zero minus y equal to, यहाँ इक्वल टू ले लेना है, इक्वल टू आपका क्या हो गया माइनस टू, टू कट जाता है तो y का वैल्यू टू आता है। अगर थ्री का वैल्यू हम वन ले लें तो three into one minus y equal to minus two है ना, तो ये जो वैल्यू हो जाएगा minus y equal to minus two minus three, यानी कि माइनस फाइव माइनस माइनस कट गया, y का वैल्यू जो है फाइव हो गया। कम से कम दो पॉइंट सफिशियंट है आपका कोई भी लाइन को ड्रॉ करने के लिए। इसके बाद एक और ले लेते हैं हम लोग, जैसे थ्री ही ले लें तो थ्री थ्री जो नाइन हो जाता है, नाइन आपका उधर गया तो माइनस एलेवन हो गया, y का वैल्यू आपका एलेवन मिल जाता है। तो इस तरह से हम लोग एक टेबल ले लेते हैं जिसमें x और y का वैल्यू निकालते हैं, जो कि हमको ये पॉइंट्स को दे देता है। जैसे जीरो टू आपका पॉइंट दे दिया है, वन फाइव पॉइंट है और इसके बाद थ्री एलेवन पॉइंट है। अब इस सारे पॉइंट को हम लोगों को कोऑर्डिनेट एक्सिस पर प्लॉट कर लेना है। चलिए इसी को मैं मिटा के थोड़ा सा सीधा सीधी कर देता हूँ, है ना, इसको हमने मिटा दिया है। ये पॉइंट आपका one two three four five six seven eight इस तरह से है। पहला पॉइंट है आपका जीरो टू, तो जीरो टू का जो लोकेशन होगा ये आपका जीरो टू हो जाएगा, जीरो और टू हो जाएगा। इसके बाद आपका वन फाइव है, तो वन लिए और उसके बाद फाइव, ये पॉइंट आपका वन फाइव हो जाएगा। इसके बाद आपका है थ्री एलेवन, तो थ्री एलेवन आपका यहाँ चला आएगा। अब यहाँ पर लाइन ड्रॉ करने से पहले एक बार ज़रूर सर्च कर लेना है, देख लेना है कि लेस देन और इक्वल टू दोनों है इसमें, तो स्मूथ लाइन हम लोग ड्रॉ करेंगे। तो हमेशा आपको देखिएगा कि ये तीनों पॉइंट जो हैं आपका मिलता हुआ नजर आएगा, है ना। स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन जब भी ड्रॉ करते थे तो इसी तरह से होता था। अब हम देख लेते हैं क्या कि जीरो जीरो इसको सेटिस्फाई करता है कि नहीं।
है ना, इस इन इक्वेशंस को जीरो जीरो सेटिस्फाई करता है कि नहीं। तो three into zero minus zero greater than equal to minus two, तो ये आपका हो गया जीरो ग्रेटर देन और इक्वल टू माइनस टू। तो इसको आप क्या कहेंगे, ट्रू कहेंगे। सही भैया कि जीरो जो है बड़ा है माइनस टू से, यानी कि यह जो है सेटिस्फाइड हो गया। यह क्या हो गया, सेटिस्फाइड हो गया इन इक्वेशंस, किससे, जीरो जीरो से। यानी कि शेडेड रीजन जो है, शेडेड रीजन जो है, region contains, contains the origin, origin को यह कंटेन करेगा। तो अब यहाँ पर जिस तरफ ओरिजिन बनता है उसी तरफ हम हाफ प्लेन को दिखा देंगे, यानी कि यह ओरिजिन इधर है तो इधर ही हमारा हाफ प्लेन हो जाएगा। इस लाइन से जो है आपका इस साइड में जितने भी पोर्शन होंगे यह आपका शेडेड पोर्शन हो जाएंगे। तो उम्मीद करते हैं कि इसको आप लोग समझ रहे होंगे, इसको समझने में दिक्कत नहीं हो रही होगी चूँकि क्लास 11 का है। अगर आपको यह समझ में आता है तो आपको ब-, बेकार बैठ के इसे देखने की ज़रूरत भी नहीं है, अगर आप क्लास 11 में ठीक तरह से पढ़े हुए हैं तो। लेकिन यहाँ पर आपको सिर्फ एक इक्वेशन, एक इन इक्वेशंस नहीं रहेगा, साइमल्टेनियस इन इक्वेशंस रहेगा। साइमल्टेनियस जैसा कि हमने पिछले वीडियो में भी बताया था कि जब दो या दो से अधिक इन इक्वेशंस एक ही साथ हो तो वैसी स्थिति में हम लोग साइमल्टेनियस, अ, इन इक्वेशंस करते हैं। तो इससे रिलेटेड हम लोग एक प्रॉब्लम बनाएंगे बुक आर Rsaggarwal से ही। तो इसके बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर 9 को लिए हुए हैं। यह क्वेश्चन नंबर 9 में आपका साइमल्टेनियस इन इक्वेशंस दिया गया है। तो ऐसी स्थिति में हम लोग किस तरह से सॉल्व करेंगे इसको देखिए। तो सबसे पहली बात है कि हर एक एक इक्वेशन को उठाएंगे और उसके बाद उससे रिले उसके लिए हम लोग एक लाइन ड्रॉ करेंगे और लाइन का शेडेड पोर्शन किधर होता है उसको भी डिसाइड करेंगे और फिर हमारा सॉल्यूशन निकल जाएगा। जैसा कि सबसे पहला नंबर है आपका है three x plus four y greater than equal to twelve है आपका। तो हमको यहाँ पर कंसीडर कर लेना है, कंसीडर कर लेना है three x plus four y equal to twelve. अब देखिए यहाँ पर अगर x का वैल्यू और y का वैल्यू हमको लेना है तो x का वैल्यू अगर जीरो रखते हैं तो जीरो यहाँ हो जाता है। अब four y equal to twelve और y equal to twelve by four यानी कि थ्री निकल जाएगा। उसके बाद y का वैल्यू जीरो रख लीजिए। Y का वैल्यू जब जीरो रखते हैं तो three x equal to twelve होता है और x का वैल्यू ट्वेल्व बाय थ्री कर देंगे तो वो हमारा फोर निकल जाएगा। तो इस तरह से हम लोग एटलीस्ट कम से कम दो पॉइंट लेकर किसी भी लाइन का ग्राफ हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं। किसी भी दो पॉइंट से होकर एक यूनिक लाइन ही जाती है, तो दो पॉइंट सफिशियंट है आपका ग्राफ खींचने के लिए।
तो अब इसके बाद हम लोग ओरिजिन देखते हैं कि सेटिस्फाई करता है कि नहीं। तो हम यहाँ पर लेते हैं we take zero zero, है ना, तो three into zero plus four into zero greater than और इक्वल टू ट्वेल्व, मतलब कि that is zero greater than equal to twelve, जो कि आपका फॉल्स है। क्या है भैया? फॉल्स है, क्योंकि जीरो बारह से कैसे बड़ा हो सकता है, है कि नहीं, यानी कि not satisfied है, है ना, not satisfied है। जीरो जीरो से यह इनइक्वेशंस नहीं है सेटिस्फाई, इसलिए हमारा क्या हो जाएगा कि, अ, the plane, the shaded portion, shaded portion, shaded portion जो होगा does not contain, does not contain, contain the origin, origin को यह कंटेन नहीं करेगा। इसके बाद हम लोग दूसरा नंबर में चलते हैं। दूसरा number y greater than zero, तो y greater than और इक्वल टू जीरो है आपका, यानी कि y का मान जो है पॉजिटिव है। क्या है भैया? Y का मान जो है हमारा पॉजिटिव है। तो y equal to अगर जीरो रहता है तो यह x axis को रिप्रेजेंट करता है। किसको रिप्रेजेंट करता है? X axis को। तो x axis में तो x axis के ऊपर जाते हैं तो पॉजिटिव होता है, x axis के नीचे जाते हैं तो पॉजिटिव होता है। तो x axis के हम लोगों को ऊपर ही लेना पड़ेगा, क्योंकि यह बोल दिया है y का वैल्यू जो है जीरो से बड़ा है। तो x axis का शेडेड पोर्शन, शेडेड पोर्शन जो होगा तुम आपका एबव the x axis, कहाँ हो जाएगा? Above the x axis, x axis के एबव हो जाएगा। इसके बाद हम लोग तीसरा नंबर कंट्रेंट्स लेते हैं in equations, y greater than और equal to one, y greater than और इक्वल टू वन और ये आपका जीरो। अब इसके लिए equation y, y equal to one है ना, y equal to हम क्या ले सकते हैं भैया? वन ले सकते हैं। अब इसमें देखा जाए कि y का जो मान है ये वन से बड़ा है आपका, वन से बड़ा two four three four two three four five six ये सब आ जाएगा। और ये y equal to one जो हो जाएगा पैरेलल टू एक्स एक्सिस हो जाएगा, पैरेलल टू एक्स एक्सिस। क्योंकि y equal to zero अगर जो एक्स एक्सिस को रिप्रेजेंट करता है तो y equal to one जो है, जो भी लाइन होगा वो पैरेलल टू एक्स एक्सिस हो जाएगा। ये सब छोटी मोटी जानकारी आपको पहले से भी होगी, अगर दिक्कत होती है तो थोड़ा देर ठहर जाइए और उसके बाद इसको सोचिए, आपको अपने पता चल जाएगा इसका ग्राफ ड्रॉ करेंगे तो।
तो यह भी हमारा जो है एबव the one के बाद पैरेलल एक्सिस में ओरिजिन से आपका ओरिजिन से ऊपर ही होगा, पॉजिटिव डायरेक्शन में होगा, है कि नहीं। इसके बाद हमारा तीसरा कंट्रेंस है four x plus seven y, four x plus seven y less than और इक्वल टू ट्वेंटी एट। इसके बाद यहाँ x और y का वैल्यू हमको निकालना है। x का वैल्यू जीरो रखते हैं तो y का वैल्यू फोर मिलता है, अगर y का वैल्यू जीरो रखते हैं तो x का वैल्यू आपका सेवन मिलता है। और एक तरह तरीके से आप याद रखिएगा, अगर four x by twenty eight कर दें और seven y by twenty eight कर दें, less than equal to one लिख सकते हैं। सात बार में अट्ठाईस और चार बार में ये हो गया आपका x by seven और plus y by four less than और इक्वल टू वन। इस इक्वेशन को आप ऐसे भी लिख सकते हैं। अब देखिए जैसे इसको आप क्या कहते हैं इक्वल इक्वेशन में कन्वर्ट कर दिए, क्या कर दिए, इक्वेशन में कन्वर्ट कर दिए, तो ये आपका इंटरसेप्ट फॉर्म में हो गया। इंटरसेप्ट फॉर्म क्या बताता है कि यह जो है एक्स एक्सिस में सेवन यूनिट का इंटरसेप्ट है और वाई एक्सिस में फोर यूनिट का इंटरसेप्ट है, तब ये लाइन गया हुआ है। टू डी में इसको पढ़े होंगे आपका equation of a line in intercept form. तो इस तरह से भी अगर आप कन्वर्ट कर लेते हैं तो फट से आपको पता चल जाएगा कि लाइन का ग्राफ किस तरह से है। तो खैर अभी हम लोग एक ही चीज़ को यूज कर रहे हैं और इसी चीज़ को यूज करते आ रहे हैं, है ना। तो ये, ये सब चीज़ जो है हम लोग आगे भी पढ़ेंगे, चूँकि लीनियर प्रोग्रामिंग में बहुत सारे प्रॉब्लम को हम लोगों को सॉल्व करना है। अब चलते हैं हम लोग इसका ग्राफ ड्रॉ करने के लिए। तो ग्राफ ड्रॉ करने के लिए सबसे पहले कोऑर्डिनेट एक्सिस चाहिए। कोऑर्डिनेट एक्सिस को अभी छोटा ही ले रहे हैं, ज़रूरत पड़ेगा तो बढ़ाते जाएंगे और इस सबको हम लोग मिटाते जाएंगे। और यहाँ पर देख लीजिए कि यह जीरो जीरो जो है सेटिस्फाइड है। यहाँ देख लीजिए जीरो जीरो रखते हैं तो ट्वेंटी एट से छोटा ही होता है, ये सेटिस्फाइड है। यानी कि ओरिजिन जो है, origin satisfies, satisfies the above inequations, above inequations, inequations को यह सेटिस्फाई करता है। क्लियर है। अब देखिए ये चीज़ हम लोग देखते हैं कि जीरो थ्री है, जीरो थ्री हो गया ये पॉइंट आपका, मान लीजिए मोटा मोटी वन टू और थ्री। इसके बाद four zero, one two three और फोर, ये आपका फोर जीरो। तो इससे जो हम लोग लाइन ड्रॉ करेंगे, यहाँ पर ग्रेटर देन और इक्वल टू दोनों हैं, इसीलिए स्मूथ लाइन ड्रॉ करेंगे। क्या करेंगे, स्मूथ लाइन ड्रॉ करेंगे।
इसके बाद अगले में हम देख सकते हैं, और ये जो है नॉट सेटिस्फाइड है तो इसका शेडेड पोर्शन जो हो जाएगा ये ऊपर हो जाएगा, है ना, इसको ध्यान में रखना है, क्योंकि अवे फ्रॉम द ओरिजिन हो जाएगा, ओरिजिन से दूर के तरफ। Shaded portion does not contain the origin, इसका जो शेडेड पोर्शन होगा ओरिजिन को कंटेन नहीं करेगा। इसके बाद y इक्वल टू जीरो, अब इसका जो शेडेड पोर्शन हो जाएगा ये हो जाएगा आपका इसके ऊपर के तरफ, यानी कि x axis में ऊपर के तरफ हो जाएगा। इसके बाद y greater y equal to one का अगर हम लाइन खींचते हैं तो ये हमको लाइन मिलता है y इक्वल टू वन के लिए, और चूंकि ग्रेटर देन और इक्वल टू वन है तो इसीलिए हम लोग इसको स्मूथ लाइन ही खींचेंगे और इसके लिए शेडेड पोर्शन जो है इसके ऊपर ही हो जाएगा। अब इसके बाद हम लोग इसमें चलते हैं तो ये कहता है कि जीरो फोर, तो जीरो और फोर ये पॉइंट हो गया आपका जीरो फोर। अब फिर उसके बाद सेवन जीरो, तो फोर फाइव सिक्स सेवन ये आपका सेवन जीरो हो जाता है। इस दोनों को आप इस तरह से मिला दीजिए, मिला दीजिए स्मूथ लाइन से। अब यहाँ पर देखिए कि यह जो है टुवार्ड्स नॉर्मल, यानी कि यह सेटिस्फाई करता है, इसीलिए नॉर्मल के तरफ शेडेड पोर्शन होगा। तो अब यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे तो ये एक ऐसा रीजन है जो सभी के लिए कॉमन है, सभी के लिए हमारा कॉमन है। देख लीजिए इस लाइन से ऊपर के तरफ, इस लाइन से ऊपर के तरफ, इस लाइन से अंदर के तरफ, और इस तरह से हम देख रहे हैं क्या कि यही जो शेडेड पोर्शन है आपका क्या है, कॉमन है। हालांकि शेडेड पोर्शन तो आपका बहुत बन रहा है, लेकिन ये शेडेड पोर्शन जो है आपका क्या है, कॉमन है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग जो है इस को समझ गए होंगे। इसके बाद हमारा इस एक्सरसाइज में क्वेश्चन नंबर 11 है, और इससे पहले जो कुछ प्रॉब्लम छूटे हुए हैं उसको आप निश्चित रूप से बना लीजिएगा, बहुत आसान सा प्रॉब्लम है। अगर आपसे नहीं बनता है या कोई प्रॉब्लम होती है तो कमेंट में ज़रूर कहिएगा। इसके बाद हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 11 में। क्वेश्चन नंबर 11 जैसा कि आप बोर्ड पर भी देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर 11 में कहता है कि find the linear constraints for which the shaded area in the figure given is the solution set. यानी कि आपको यह जो फिगर आप देख रहे हैं बोर्ड पर, इसमें आपको लीनियर कंट्रेंस निकालना है, यानी कि लीनियर इनइक्वेशन निकालना है। कंट्रेंस पर भी हम लोग जाएंगे, यानी यहाँ समझ लीजिए कंट्रेंस का मतलब हो गया लीनियर इनइक्वेशंस आपको निकालना है। यहाँ पर इनइक्वेशंस आपको नहीं दिए गए हैं, यहाँ पर x minus y equal to one कहा गया और दूसरा आपको कहा गया two x plus y equal to two कहा गया और तीसरा कहा गया x plus two y equal to eight कहा गया।
अब देखिए अगर इस लाइन को हम देखते हैं तो इस लाइन के लिए शेडेड पोर्शन क्या है भाई, नो ओरिजिन के तरफ है। किधर है यह? ओरिजिन के तरफ है। यानी कि यह जो आपका कंट्रेंस है या इनइक्वेशन है ओरिजिन को सेटिस्फाई करता है। तो यहाँ पर इसके लिए हम लोग क्या कह सकते हैं, ओरिजिन है ना zero zero satisfied, satisfied by the above, above equation या इन इक्वेशंस, इन इक्वेशंस है ना, इन इक्वेशंस ही बनना है। देयरफॉर यानी कि जीरो प्लस जीरो, ये जब तक हमारा ग्रेटर देन नहीं हो, लेस देन होना चाहिए, यहाँ पर लेस देन और इक्वल टू एट होगा तभी इसको सेटिस्फाइड समझा जाएगा। यानी कि हम इसको लिख सकते हैं x plus two y less than और इक्वल टू एट लिख सकते हैं। अब इसमें देखिए जीरो जीरो ये टू एक्स प्लस वाई, ये टू एक्स प्लस वाई है और इसमें जो शेडेड पोर्शन है आपका ऊपर है, तो यहाँ not satisfied है। तो not satisfied के लिए अगर हम इसको जीरो जीरो करते हैं तो इसको ही हमको बड़ा बताना पड़ेगा, तब ना कहेंगे not satisfied. तो इसलिए यह जो कंट्रेंस हो जाएगा x plus y greater than और इक्वल टू टू हो जाएगा, है ना। जीरो जीरो जो है not satisfied होना चाहिए। अब इसमें देखा जाए इसके लिए शेडेड पोर्शन हमारा इधर के तरफ आ रहा है और इधर के तरफ आ रहा है, तो ये ओरिजिन को इंक्लूड किए हुए है, ये ओरिजिन को इंक्लूड किए हुए है, यानी कि ओरिजिन जो है ओरिजिन से यह सेटिस्फाइड होता है अगर इसका इनइक्वेशन बनाते हैं तो। तो जीरो माइनस जीरो ये तो आपका जीरो ही होने वाला है, तो जीरो को सेटिस्फाइड कराने के लिए हम क्या करेंगे कि इसको लेस देन और इक्वल टू कर देंगे, यानी कि यह x minus y less than और इक्वल टू वन हो जाएगा, यानी कि जीरो जीरो इससे सेटिस्फाई हो जाएगा और यह जीरो जीरो यह इस हाफ प्लेन के अंदर में आ जाएगा। तो इस तरह से हम लोग इसका कंट्रेंस बना सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि इस एक्सरसाइज के छूटे हुए जो कुछ प्रॉब्लम है इसे आप निश्चित रूप से सॉल्व कर लेंगे। अगर कहीं कुछ परेशानी होती है तो कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएंगे। और बच्चों ये खुशखबरी है कि आप लोगों का क्लास ट्वेल्व का कोर्स अब जल्द ही ख़त्म होने वाला है। लीनियर प्रोग्रामिंग के बाद सिर्फ हमारा प्रोबेबिलिटी बच जाता है। प्रोबेबिलिटी समाप्त हो जाने के बाद आप लोगों के लिए Rsaggarwal का बुक क्लास ट्वेल्व और क्लास इलेवन पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा, चूँकि क्लास इलेवन पहले ही समाप्त कर दिया जा चुका है। इसी के साथ इस वीडियो को मैं विराम देता हूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।